नमस्कार मुस्मुति लगना प्रतिती प्राकृतिको दुर्भीपा करे प्रतिती बिपदरे गुंज्र वलन्टियर माने लोकों को पाखरी छेडा होई छन्ती शेमानकर असजडा जिबानको सजेबा पाई चेस्ट्रा करी छन्ती आजी कथा आबा अंग्शुगुप्तां कसाईता तो आमसर अच्छंती गुंज रसीव और फाउंडर अंग्शुगुप्ता स्वागत करी बात अंको कार्जक्रम को कौथा आबा मौनकोली की सर नमस्ते स्वागत है आपका अर्गस निउस में गुंज की शुरुवात कब कहां केसे नाइंटी एट में मैंने जॉब चुड़ा था और तब इन फॉर्मली शुरू हुआ था और पता नहीं था क्या कर रहे हैं नाइंटी नाइन में फॉर्मली हम लोग मान के चलते हैं ठारा फरवरी को जब रिजिस्ट्रेशन हुआ था उससे पहले तो भी हमें अच्छा खासा जॉब था अपका वेल ओन जॉब अच्छा सालेरी तंखो अब बहुत अच्छा था इसके बीच परिवर्तन केसे की कुछ नया करना है कुछ डिफरेंट करना है और लोगों के लिए कुछ करना है यह सोच के से देखिए बात मैं यह नहीं कह सकता कि लोगों के लिए कुछ करना है यह सब उस समय इतना सारा थोट था बट हाँ दो एक चीजे थी एक तो कुछ मुद्धे बहुत परिशान कर रहे थे तो जैसे कपड़े का इशू मुझे बहुत परिशान कर रहा था मेरे अपने जैनलिजम के दिनों में मेरी मुलाकात हभीब भाई से हुई थी जो डेट बोडीज उठाते थे वो स्टोरी बहुत कॉमन है कि कैसे उनकी बेटी ने कहा कि जब मुझे ठंड लगती है तो मैं लाश के साथ चिपक कर सो जाती हूं जो मेरे लिए अनिमेजनेबल थ रहा और मैं बहुत टाइम तक उस चीज को समझ नहीं पाया कि है क्योंकि हमारे हमारे थौट प्रोसेस में तो डेट बोडी स्कॉल्ड होती है क्योंकि हम कंपल्शन नहीं समझ रहे थे किसी तरह तो उस तरह का कुछ-कुछ-कुछ होता रहा और यह लगा कि अब और दूसर धिर्शन चाहँ यह रहा होगा कि अब जौब और एप्लाई नहीं करना है चोड़ना तो एक बात है मुट अब और एप्लाई नहीं करना है और इस अंण टरिटरी में थोड़ा सा निकलना है जिसिकी आब बोल रहे थी कि अब मस्कॉम की स्टूड़न्ट है तो अगर आप होते तो बहुत ऐसे मुद्धे हैं जो आप लोगों के सामने ला सकते थे दट वाज अन ऑपर्चुनिटी मुझे लगता है कि ना मैं इस समय सिरफ मुद्धों को सामने ला पा रहा हूं बलकि उस पे बहुत कुछ कर भी पा रहा हूं तो हर एक हर एक प्रोफेशन के अपने प अच्छे इंटेंशन से करता और ये भी एक अच्छा मौका मिला जिंदगी में जिसके बारे में कुछ पता ही नहीं था कि क्या होता है ना पूरे खंदन में किसी को नहीं पता था मैं तो हाड़कोर इंजिनियर्स की फैमली से आता हूं और उसमें क्योंकि करते रहे और डी करते हैं क्योंकि देने वाला लेने वाला डोनर बहुत गलत थोट्स सिरफ शब्द नहीं है बहुत गलत थोट्स आपके लिए सब्द क्या है मैं कहता हूं स्टेखोलडर है वो भागीदार है वो हरी चीज के भागीदार है आप मुझे को बताईए हम लोग को काम शुरू दो कपड़ों से शुरू हुआ गए अपी जो खंख़ भी तो बहुत कुछ अलग गतरे की चीजे होँ हुऩ begitu आपना पुराना सामान दे कर अपने को डोनर कैसे बोल सकते हैं क्या कर रहे हम ढाट कर रहे हम टी नहीं आप रहे हैं क्यों क्यों गरा है एंडी या क्थ उष प्रणली एक डिजास्टर में इतने ट्रक के ट्रक निकल के क्यों आता है? क्योंकि वो हमारे घर में फालतू पड़ा है. तो इसलिए हमको उस डोनर माइंड से हटना चाहिए. हमें ये मान के चलना चाहिए कि वो जो लोग जिनके लिए हम थोड़ा सा काम करने की कोशिश कर रहे है. आप सोचे वो कितना कुछ देते हैं? वो आपको अपनी लाइफ में जगे देते हैं. आपके सामने अपनी लाइफ पूरी खोल के रख देते हैं. आप उनके गाउं में जाते हैं तो वो मालाएं पहनाते हैं नारियल के पेड़ पे चड़के नारियल आपके लिए लाते हैं आपके साथ समय बिताते हैं उनकी लाइफ तो सुबे से शाम तक उतनी बिजी है उसके बाद भी मेरे जैसे अजनबी के लिए वो पूरे दिन वेट करते हैं और दालमा खिलाते हैं, चावल खिलाते हैं, सब कुछ खिलाते हैं तो कौन है, giver कौन है मैं किस हट से कहूं कि मैं giver हूँ just because मैं कुछ सामान लेके चला गया तो मैं giver हो गया समय बहुत कीमती है, विश्वास बहुत कीमती है किसी पर भरोसा करना बहुत कीमती है, वो तो वो लोग दे रहे है तो इसलिए जो डोनर बेनिफशरी वाला शब्द है, यह मुझे लगता है कि बहुत गलत है यदि मेरे सामान का या मेरे पैसे का कहीं पर अच्छा यूज हो पाया तो बेनिफशरी तो मैं भी हूँ, बेनिफट तो मुझे भी हुआ एक आंदोलन अभी सुरूफा है गुंच के तरफ से ग्राम स्वाभिमान और ये स्वाभिमान के बाद वही सोच सकता है जो खुद स्वाभिमानी हो क्या आप बोलना चाहेंगे इसके बादर? है, स्वाभिमानी तो है, मतलब अपनी शर्तों पर जीते हैं और अभी कम से कम ऐसा कभी नहीं हुआ कि हमें किसी के आगे हाथ फैलाना पड़े या कोई कम्प्रोमाइस करना पड़े और ये इसमें बहुत बड़ा रोल हमारे माबाप का है जो अनफॉचनेटली मेरे फादर और मदर अभी दोनों नहीं है बट उन्होंने बहुत एक बहुत एक खुदारी से जीना सिखाया था और ये सिखाया था कि अपनी शर्तों पर आप जी हो आपको किसी का बुरा नहीं करना है आपसे भला हो पाए ना हो पाए बट किसी का बुरा नहीं करना है और किसी की दादागिरी नहीं जहिलनी है अपनी लाइफ में ठीक है जो हमसे हो पा रहा है आपने जिन्दगी में हम करने की कोशिश कर रहे हैं और जो यह परसनल जर्णी है कि बाइस साल अब गुंच को रन करते हो गए और बहुत एक अच्छी टीम और हजारों वालिंटियर्स जुड़े हैं और एक मुव्मेंट की तरह उसने काम किया है तो मुझे बहुत ताइम से एक इचिंग थी कि मुझे कुछ और साथ में करना है पहले आप कपड़े के लिए कि फिर अवी हेल सकने सेक्टर में वाटर रिजर्बेशन में फिर आप अलग-अलग सेक्टर में काम करो कुछ लक्षी है कुछ मंजिल है जहां तक पहुंचनी है नहीं देखे हम लोग साथ रहा है मैं बात करूंगा उस पर गुंच का जितना भी काम है वो सारा इंटर रिलेटेड है जो पुर जो सामान है जो हम आज की डिट में करीब 6000 टन और मुस्ट साटला किलो के असपर समान हैं करते हैं क्लॉस उटेंसिल फूट्वेर फरनीचर हर तरह का सेकिने नया सम पातार में और उसका जो रिवार्ड का सिस्टम है वो पैसा ना होके सामान हो सकता है क्योंकि आप किसी को दो पैंट ऐसे दे देते हैं क्ल आप जाते हैं और कहते हैं कि यह मेरी है तो वह कहेगा हम जी आपकी है कुछ बोल नहीं सकता मजबूरी है फिर वो अपना पोखर प BOB वहे रिख दोस्त है हम्पने फालो बजह को सिखा आ, कि चॉक्लेट मत लेना तो खुद के चीजे खुद बोलने का तरीक़ गुंजने सुरूक्या है हाँ आपको कहना पड़ेगा आपको बोलना पड़ेगा आपको करना पड़ेगा क्योंकि आपके पास ले देके जो सबसे बड़ी चीज है जो आपकी God gifted है वो आपका सौब इमान है वो आपकी इज़त है उसको बचाए रखना उसको बनाए रखना वो हम सब लोगों का काम है और ये गलत सोच है कि यदि कोई इंसान so-called साफ कपड़े नहीं पहनगा, क्योंकि साफ तो हमारी definition है, so-called कोई अच्छे कपड़े नहीं पहनगा, so-called इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वो भी हमारी definition है, उसको पजामा अच्छा लगता है तो उसके लिए वो ही अच्छा कपड़ा है। हम यह क्यों नहीं समझ रहें। यह मत सोचें, क्योंकि उस इंसान के पास भी उतनी खुदारी है, उसका भी दिल उतना ही है। बलकि दिल उसका हमसे ज़्यादे बड़ा है बहुत सारे केसे में तो इसलिए उसका सवाविमान बचा रहना बश्रूरी है, आप उसको charity करकर के उसको मत दवाईए, उसको बारवार गरीब बेचारा बेसारा मत बोलिए, उसके हातों में बहुत धम है, अभी हमारे एक साती है बिचारावाट खतम कर देता है। एक बात यह बताईए, जो शब्द मुझे अपने लिए या अपने परिवार के लिए अच्छे नी लगते हैं, अपने दोस्के लिए अच्छे नी लगतें, वह मैं समाज में कैसे बोल देता हूं। हर सफलता के पीछे रिजेक्शन होता है यह हम सुनते आ रहे हैं आपने कई रिजेक्शन देखे हैं लाइफ में या जिन्देगी के किताब बहुत ही मतलब सरल थी आपके लिए यह तो कर्व है तो पहला तो आइडिया लेवल पे रिजेक्शन है मुझे याद है कि जब शुरू में हुआ तो एक तो हमें तो कुछ पता नहीं था सोचल सेक्टर का और एंजियों तो दुनिया बर के अलतुपालतु बातों के अलावा लोगों ने जो ग्यानी ध्यानी ने जब कि कपड़ा देखके आप पहचानते हो कि अमीर है गरीब है अपर कास्ट अलोर कास्ट एंफोर्चन लिटरेटिव इस विजन तो वही से आथी वही है तो एक इस वाले कपड़े ना पहना हूं और इसकी जगे एक पटावा पुझामा और टीशिट पहन किया तो आ क्योंकि हमारा सारा connection उससे है और आप MDG, SDG सारे development के dictionaries और data देख लीजे या program देख लीजे आपको कपड़ा कहीं issue नहीं मिलेगा वो इतना ignored है जबकि basic need है तो जब हम उस पर काम शुरू कर रहे थे तो बहुत लोग का कहना था कि घंका गाम करो फिर ये ignored idea में लोग जुड़ते कैसे गए देखे आप अपनी मुझे लगता है आपको अपने idea पर विश्वास होना चाहिए और बिना किसी चीज की इस बात की फिक्र किये आपको लग रहे है कि कुछ अच्छा इसका होगा कितना अच्छा होगा क्या होगा हमें भी नहीं पता क्यों हम ऐसे calculate नहीं कर सकते हैं ये सब business वाले शाद business plan मना सकते हो हम तो नहीं कह सकते कि कितना बड़ा social change आएगा आएगा नहीं आएगा हमें अपने पर वरोसा है कि हम करेंगे इमानदारी से करेंगे भले ही छोटा करें तो जब आप इमानदारी से करते रहते हैं किसी काम को दूसरा आप learning mode में रहते हैं आप ये देखते हैं कि यदि हम आज कपड़े पर या पानी पर या सड़कों पर जो भी हम infrastructure पर environment पर काम कर रहे हम learning mode में हम अपने को water expert नहीं बोल सकते हैं हम अपने को mensal hygiene की expert नहीं बोल सकते हैं हम सीख रहे हैं गाउं की जो महिला अपनी जिंदगी हम पर खोल के रख देती है और हमको ये बताती है कि मेंसेस के दौरान वो किस दौर से गुजरती है वो हमारी teacher है तो मैं तो गाउं को अपनी university मानता हूं तो ये सीखने का तरीका गाउं से सुरू हुआ है कितने गाउं तक आप पहुँच पाई हाभी तक हर साल हजारों नए गाउं में पहुँचते हैं और deep rooted काम करते हैं में तो आप बहुत ही काम किये हैं हाँ उडिसा में देखिए तो बी ओनेस उडिसा बिहार जैसे states में हम लोगों का बने रहना और उसका organization का का थोड़े बड़ा होने की एक वज़े disaster भी है क्योंकि बड़ा दुख होता है कि बहुत मुश्किल से लाखों लोग अपनी बढ़ हम कम से कम जितने भी लोगों के साथ हो सके हर साल खड़े तो होते हैं सर जो remote area है आप दारिंग बड़ में गए हो आप कंधमाल के बहुत गाउं में गए हो आपके सोच को ओ लोग केसे accept करते हैं हम लोग के समाज में हम लोग के society में मतलब यही ritual है यही मानने का है आ आप काम करो फिर आपको पुंजी के दोरान पेसा ही मिलता है आप काम के बदले कपड़े देते हो आप काम के बदले कुछ सामगरी देते हो फिर ओ लोग उसको केसे अकसेप्ट करते हैं तीकि मुझे लगता है कि हिंदोस्तान के गाहों बहुत सिंपल प्यॉर लोगों से भरे हुए हैं क्योंकि हम लोगों के थोड़े से थोड़े से थौट प्रॉसेश शेहरों में आके जब हम उल्शा हुआ हैं तो हम बड़े इंसिक्योर हो जाते हैं तो हम सामने वालों को भी उसी लेंस से देखने लगते हैं वो बहुत खूबसूरत बहुत प्यारे बहुत भूले लोग हैं और शायद इसलिए बहुत सरे लोग अभी भी उसी लेवल पर पावर्टी में जूज रहे हैं क्योंकि उतने भूले लोग है दूसरा बहुत कुछ डिपेंड इस बात पर करता कि आपकी language क्या है, आप वहां पर जाके क्या कह रहे हो, कि आप काम करोगे तो हम समान देंगे, क्या आप ये language use करो, कैसे समझाते हैं लोगों को? तो हमारा तो बहुत सिंपल से तरीका है, हम तो लोगों के साथ बैठते हैं, रहते हैं, और हम उनसे ये पूछते हैं कि आप हमें बताइए कि इस विलिज के क्या इशू है, ये कोई टॉप डाउन अप्रोच नहीं है, कि हम यहां बैठके कह दें कि हर गाहों में सड़क जो साथ में हम खड़े हैं, हम आपको जाकर कह रहे हैं कि भाई मेरे मुझे तो कुपना खोदना नहीं आता है, मैंने तो चुवां का नामभी नहीं नी सुना अपनी लाइफ में, आप मुझे बता हरे हो, आप इसे कर सकते हो, हम आपके साथ घड़े होंगे, दूसरी problem ये स सड़क पर नहीं चलने वाले हैं, हम उस पोकर की मचली नहीं खाने वाले हैं, आप ही के लिए हो रहा है, तो बहुत बहुत acceptance है, मतलब हमें doubt तो नहीं था कभी, बट हम भी शहरों में पले बढ़े हैं, तो obviously और हर जगे नहीं struggle शुरू होती है, आप आज नए विलेज में जा करना है, बट बहुत large scale acceptance है, और large scale acceptance दो-तीन वज़े से है, वो सामान की वज़े से नहीं है, वो इस वज़े से है कि आपने, वो इनसान जो है, आपने उसको उसकी इज़त दी, सौभी मन दी, आपने उसको value किया, आप उपर से कुछ नहीं थोप रहे हैं कि ऐसा करना है, बहुत गाउं में आप पहुंच चुके हो, आगे बहुत पहुंचना बाकी है, गर्मेंट का जो cooperation, आप कुछ expect करते हो, गर्मेंट के तरफ से हर जगा, देखे हम लोग large scale पे बड़े, हम रागा क्योंकि top-down approach है ही नहीं, तो हम जाके किसी state में और उसमें direct बात नहीं कर रह हैं, स्कूल की जो local bodies हैं, उनके साथ में काम करते हैं, क्योंकि हम लोग स्कूल में आंगनवाडी में बहुत काम करते हैं, यदि कहीं जंगल में काम हो रहा है, तो वहां के एक अलग चीजे हैं, जिसमें local authorities का योगदान रहता है, तो हम लोग क्योंकि हमारा कोई confrontation mode नहीं है, हम किसी को यह नहीं कह रहें कि यह नहीं हुआ इसलिए करना है, अरे यह किसी नहीं किया इसलिए करना है, हमें दिख रहा है कि यह अभी अधूरा है, इसको साथ मिलके कर सेते हैं, तो कच्चा कुवा हम बना देते हैं, पक्का सरकार बना देगी, कच्ची सड़क हम बना ले आपके इंस्पिरेशन कौन है? देखे, एक तो और कोरोना के बाद तो वाइरस बहुत ही नेगेटिव शब्द हो गया और मैं तो खुद भी क्योंकि कोईट की जर्णी से निकला हूँ तो वो उसको बहुत करीब से देखा है हम चुरू से बोलते हैं कि वाइरस के कुछ खुबसूरत चीज़े होती है वाइरस के खुबसूरत चीज़े ये हैं कि वो जाती धर्म नहीं देखता वो जोग्रफी नहीं देखता वो बॉर्डर नहीं देखता किसी को भी चुपक जाता है तो यदि हम positive virus तो थन भी नहीं देखता, किसी का पास है, किसके पास नहीं. Exactly, तो उसके लिए सब बराबर हैं, तो हम इसलिए अपने को positive virus पोलते हैं, कि हम सोच का virus है, positive सोच का virus है, positivity लाने की कोशिश करेंगे. और जहां तक inspiration का सवाल है, मैं पढ़ता नहीं हूँ, मतलब जो books हैं या thoughts हैं, वो सम्हाँ नहीं पढ़ता है, बहुत साल पहले छोड़ दिया. मैं हमेशा कहा करता था कि मैं, मतलब व्यूज नहीं पढ़ूगा, नियूस पढ़ूगा, अब तो नियूस भी नहीं बच्ची पढ़ने लाएक तो को, उससे भी थोड़ा अलग हो रहे हैं, बाट एक बहुत बड़ा inspiration मुझे हमेशा मिलता है, villages से, और बहुत सारे लोगों से, जो slums में रहते हैं, क्योंकि slums का हमें एक बात यह समझनी पढ़ेगी, कि slum city का extension नहीं है, यह गलत फहिमी है, slum city का extension होते तो मेरे और आपके जैसे लोग भी जाके रहते, slum village का extension है, उनका जो value system है, वो गाहों से गया वा है, और यही वज़े है कि pandemic में, lockdown के बात, सब roots पे वापस आए, गाहों के जो आम इनसान है, आप उससे यह सीख सकते हैं कि resilience क्या होता है, rebuild कैसे किया जाता है, इतने सारे कश्टों के बीच में आप मुस्करा कैसे लेते हैं, आप गाना कैसे गा लेते हैं, आप भजन कैसे कर लेते हैं, आप एक छोटी सी party भी कैसे कर ले मतलो हर चोटी चीज में खुसिया हाँ आप देखो ना आप इतनी वार आप भी गए हूंगे हम भी जाते हैं गाउ में हमें तो आज तक कोई ऐसा इंसान नहीं मिला जो हाथ फिला के बोल रहा हूं मुझे देदो क्योंकि मैं तो लोगों से साफ कहता हूं वहरा क्यान गाउ में भीकारी नहीं बिलते हैं भी आप शाहर का विशह है हाँ गाउ में देने वाले लोगे हैं गाउ में जो भी करेंगे और सबसे बढी बात है कि अपना समय देते हैं। वो तो सबसे कीमती हैं, हम लोग किस चीच के भाव खाते हैं, जम पर समय नहीं है, और वो लोग खाली नहीं बैठे वे, उनकी, यदि कोई महिला हमारी मीटिंग में चार गंटे लगा के जाती है, तो ऐसा नहीं है कि उस दिन के उसके जो बाकी काम हैं जम्मेदारियां हैं, उसको एक्जैक्ली वैसे खाना बनाना है, सब कुछ काम तो उसको करने हैं, उसके बाद भी वो चार गंटे हमको दे रही हैं, सरफ बहुत अवार्ड में समानित हुए हैं, रमन मैक्से से अवार्ड में भी आपको समानित किया गया है, तो अप्रिशेशन इन अवार्ड साथ हुआ, जो हमारे साथ में काम करते हैं, जो हम पर भरोसा रखते हैं, मुझे याद है, जब 2015 में मैक्से से मिला था, तो देश के बहुत सारे गाहों में मिठाई बटी थी, और ये बहुत सारे गाहों के लोगों को ये भी नहीं मालूम की मैक्से से अवार्ड क्या है, उ कुछ अलग तरह का कर रहे थे कि लोग आप कहते हैं कि गाओं के लोग पैसे के बदले काम नी करते और आजकल चावल फ्री मिल रहा है इसले नहीं करते वो नहीं करते और यहां हम लोग कई सो किलोमेटर सड़क बनाए बैठे हैं हजारों पोक्रों पे काम कर चुके हैं और व अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा और मैं तो वैसे भी क्योंकि पूरे देश में घूमने का मौका मिलता है तो एक जो अपने से वादा किया है वो यह है कि जिस जगे जाओगे जिस स्टेट में जाओगे वहीं का खाओगे अब यदि मैं यहां पे भी आकर हर की दाल औ आपको दो चीज मिलती है एक अच्छा खाना एक सैटिस्फिक्शन बहुत सैटिस्फिक्शन आपको मिलती है जो काम आप कर रहे हैं देश की यूबाई के लिए आपके आपका क्या कहना है क्योंकि जब आपके अंदर यह आइडिया आया था गूंच का सुरवात हुआ था वेर यूंग, परिवरतन यूबा यह ला सकते हैं आप सोचते हैं मैं तो अभी भी यंगी मानता हूँ ने अभी भी हैं कि देखें मुझे ऐसा लगता है कि जो आपने कहा है साटिस्फिक्शन मिलता है बट उसके साथ में बहुत आप भार लेके भी सोते हो में क्योंकि तो फिर आपके पास कुछ करने के लिए है, खाली हाथ पे हाथ रखने के लिए नहीं है, तो मैं यूट से या इस देश के लोगों से यही कहता हूं कि हम लोग अभी उस स्टेज में हैं जहां पर इमेरेटली बहुत सारे तिंकर्स की जरुवत नहीं है, डूर्स की जरुवत ह सबसे आसान काम है, ट्विटर पे कॉमेंट करना बहुत सान है, लेकिन उस में उस पे एक्षन लेना, आपको क्रिटिसाइज करने से मतलब नहीं है, हम भी क्रिटिसाइज कर सकते हैं कि गौशन सरकार ने यह नहीं किया, इस नहीं किया, बट कब तक भई ठीक है, जिसने जो किया, जिसने जो नहीं किया, बहुतों ने बहुत कुछ किया भी, ऐसा तो नहीं कि कोई सरकार बिल्कुली कुछ नहीं कर रही है, या कोई organization कोई कुछ नहीं कर रहा है, जो gap है, आप उसको fill करते चले जाओ बस, तो youth के लिए मुझे लगता है कि यदि एक अच्छे खुबसूरत देश में रहना है, तो negative thoughts से हटके, जो जो भी negativity है, उससे बिल्कुल हटके, एक positive step ले, यदि हम 67 कपडों से जब हमने शुरू किया था और यदि हम लोगों की यही सुनते रहते कि कोई धंका काम करो तो हम शायद next step ना ले पाते बट हमें लगा कि हम इसी को धंका बना के देखते हैं तो action बहुत जरूरी है initiative बहुत जरूरी है कोई भी idea छोटा नहीं होता कोई भी idea छोटा नहीं होता हर idea, हर काम चोटे से ही शुरू होता है यहीं आप उसे छोटा कहते है और आप उस पर शिद्दत से लगे रहेंगे मेहनत करते रहेंगे तो कभी ने कभी वो grow करेगा मैं सोचता हूँ कि बहुत किस्मत वाले हैं वो लोग जिनका कोई dream होता है और उससे भी जादे किस्मत वाले होते है जो अपने dream पर काम करते है और मैं कहता हूँ सबसे किस्मत वाले होते है जिनका dream एक सही direction में होता है तो माना, आज मैं अपनी बात करूं तुम्हें इस बात का satisfaction है कि मेरा dream सही direction में है ड्रीम पूरा नहीं होगा मुझे मालूम है क्योंकि रोज ड्रीम बड़ा हो जाता है बर अटलीस वो एक सही डिरेक्शन में है और वो हर एक इस देश का यूथ कर सकता है और लास्ट पॉइंट इसमें मैं यूथ को ये बोलता हूँ कि आप जब पढ़ लेते कहीं से आपने इंजिनेरिंग कर ली तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप इंजिनियर के जॉब करेंगे जो आपको सुकुन देता है आपको यदि म्यूजिक में मजा आता है तो आप म्यूजिक में बनाईए अपने करियर क्यों ठीक है आप इंजिनियर पढ़ लिख ली अच्छा है पढ़ा लिखा होना तो बहुत अच्छी बात है उसमें क्या बात है किन्तों सोपनो कु गोटिये सथिक दिगरे नबा सफ़लता पाई चाबी काठी पा सफ़लता आड़कु आपण कु नेई जाई थाई ये थिला तांको सफ़लतार मंत्रों एबंग निश्चित भावरे तांकोर प्रतिटी सब्दव प्रेरणां दाई समाहिची 1-2-1 को इत्रों कि पाव मति बीदा दियूंतों नमस्कार